hello friend, आज आप सभी के साथ एक बड़े ही कमाल का फेस पैक शेयर कर रही हूँ। अगर आपका एज थर्टी है या थर्टी फाइव है तो आपको इसे अपने स्किन केयर रूटीन में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तीस के उम्र के बाद स्किन लूज होना शुरू हो जाता है, स्किन प्रॉब्लम देखने को मिलता है, बहुत सारा दाग धब्बा हो जाता है, झाइयाँ की प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसको आप काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं इसे अपने फेस पे लगा करके। आपके लूज स्किन पे काम करेगा, दाग धब्बे को रिमूव करेगा। अगर आप इसे अपने स्किन केयर रूटीन में शामिल कर लेते हैं तो आपके स्किन प्रॉब्लम छूमंतर हो जाएगा। अगर आप पचास के भी हो जाएंगे तब भी आपके फेस पे एक अलग ही नूर देखने को मिलेगा, जो कि हम सभी महिलाएं चाहती हैं कि उनका फेस कभी डल ना हो, स्किन पे रिंकल्स की प्रॉब्लम ना हो। तो ऐसे में आपको इसे अपने फेस पे ज़रूर लगाना चाहिए। तो बहुत सारी बातें हो गई है, चलिए आप लोग देख लीजिए कि कैसे इसे बनाना है और किस तरीके से लगाना है। फेस को यंग और खूबसूरत बनाने के लिए न जाने हम क्या-क्या करते हैं। महंगे से महंगे कॉस्मेटिक का यूज करते हैं, लेकिन उससे भी मनचाहा रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ऐसे में अगर आप घरेलू नुस्खा यूज करते हैं तो आपको मनचाहा रिजल्ट भी मिलेगा और आपके फेस पे गजब का निखार भी आएगा। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको लेना है एक कच्चा आलू। आलू का फेस पैक तो आप लोग बहुत यूज किए होंगे, लेकिन एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखिए, आपको जो रिजल्ट मिलेगा आप यकीन नहीं कर पाएंगे। इस तरीके का फेस पैक अभी तक किसी ने नहीं शेयर किया होगा। तो आपको ले लेना है एक कच्चा आलू, उसे धुल कर छील लीजिए। उसके बाद से उसे आपको कद्दूकस कर लेना है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं कद्दूकस कर ली हूँ। इसमें मैं आधा चम्मच नींबू का रस डाली हूँ ताकि ये आलू काला ना पड़े। आपके स्किन को नींबू का रस नहीं सूट करता है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नींबू का रस डालने से आलू का रस काला नहीं पड़ेगा। तो आपको क्या करना है कि इस तरीके से कद्दूकस करके इसका पूरा रस आपको निकाल लेना है, ठीक है, क्योंकि इसका रस ही हमें चाहिए। आलू में बहुत सारा ऐसा तत्व पाया जाता है जो कि फेस के दाग धब्बे झाइयाँ को ख़त्म करता है। आलू में स्टार्च भी होता है जो कि स्किन को टाइट करता है। तो आलू तो हमारे फेस के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, बहुत पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है फेस पे। तो यहाँ पर दो से तीन चम्मच जो आलू था उसका रस निकल गया है। अब इसे किस तरीके से बनाना है तो देखिए फ्रेंड, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके स्किन को स्क्रब की ज़रूरत है तो इसमें आप दो चम्मच कच्चा दूध डाल दीजिए, आधा चम्मच बेसन। उसके बाद से पूरे फेस पे आपको लेकर स्क्रब कर लेना है जो आलू का लच्छा है। इसे आपको फेंकना नहीं है, इसे आपको अपने फेस पे, हाथ और पैर पे कहीं भी आप स्क्रब कर सकते हैं। तो चलिए बना लेते हैं फेस पैक। तो इसे बनाने के लिए आपको क्या करना है कि इस तरीके से इसका रस निकाल कर दस मिनट के लिए रख देना है ताकि जो इसका स्टार्च है नीचे बैठ जाए। इसके ऊपर का जो रस है उसे आपको निकाल लेना है। थोड़ा अलग तरीके से इस पैक को बना रही हूँ तो आप लोग वीडियो पर बने रहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका फेस Glow करे नेचुरल तरीके से, आपको मेकअप करने की ज़रूरत ना हो, तो इस वीडियो को देखिए, जो तरीका बताया जा रहा है उस तरीके से इसे बनाकर अपने फेस पे लगाइए, आपको गजब का रिजल्ट मिलेगा, मैं गारंटी देती हूँ। अगर आपका स्किन लूज हो गया है, बहुत सारा स्किन प्रॉब्लम आपके फेस पे दिख रहा है, तो ऐसे में आपको इस पैक को ज़रूर लगाना चाहिए। तो जो आलू का स्टार्च था एक चम्मच था, इसमें मैं एक चम्मच ही चावल का आटा डाल रही हूँ, जो कि कोरियंस का सीक्रेट होता है, क्योंकि उन सभी को पता है इसके फ़ायदे के बारे में। तो यहाँ पर एक चम्मच आपको चावल का आटा ले लेना है, एक चम्मच ही दही। ये दही घर का है, अगर आप मार्केट का लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन ये दही जो मैं यूज की हूँ घर का है, गाढ़ी दही है, तो कोशिश करें कि घर का ही दही यूज करें, ठीक है। तो एक चम्मच इसमें मैं दही डाली हूँ, उसके बाद से इसे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। आधा चम्मच आपको इसमें ऐड कर देना है शहद, जो कि स्किन को टाइट करता है। चावल का आटा किस तरह से आपके फेस पे काम करता है, स्किन को फेयर करता है, लूज स्किन को टाइट करता है, दाग धब्बे को लाइट करता है। मतलब चावल का आटा जो होता है हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, जितना भी मैं इसका तारीफ़ करूं। अगर हफ्ते में आप सिर्फ दो बार इस पैक को लगा लेते हैं, आपका स्किन इतना टाइट हो जाएगा कि आप 40 के उम्र में भी 30 के दिखेंगे। मतलब जो ये पैक है आपके फेस पे जादू की तरह काम करेगा। अब इन सारी सामग्री को डालकर आपको इसे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद से इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए आपको रखना है, ताकि जो भी आप इसमें यूज किए हैं वो अच्छे से फूल जाए। आप लोग के साथ मैं वही रेमेडी शेयर करती हूँ जो कि मैं खुद पे यूज करती हूँ, और जब मुझे अच्छा रिजल्ट मिलता है तभी आप लोग के लिए वीडियो बनाती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग से मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिए। तो पैक बन के तैयार हो गया है, चलिए देख लेते हैं फेस पे लगाना कैसे है। तो इस पैक को लगाने से पहले आप अपने फेस को अच्छे से धुल लीजिए, साफ कर लीजिए। उसके बाद से पूरे फेस पे आपको लगा लेना है, ठीक है। लगाने के बाद आपको पाँच से छः मिनट के लिए इसे हल्के हाथ से मसाज कर लेना है। जो दही होता है स्किन को फेयर करता है, दाग धब्बे झाइयाँ को रिमूव करता है, लाइट करता है। अगर आपके फेस पे ब्लैक स्पॉट है तो उसे भी लाइट करता है। दही में बहुत सारे ऐसे ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है जो कि हमारे स्किन को ज़रूरत होती है। जैसे जैसे एज बढ़ता है स्किन प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, स्किन पे बहुत सारा दाग धब्बा दिखने लगता है। हम अपने स्किन की कितना भी केयर कर लें लेकिन दाग धब्बा हो ही जाता है, तो उससे बचने के लिए आपको इस पैक को ज़रूर लगाना चाहिए। लूज स्किन को तो टाइट करेगा, साथ में दाग धब्बे को भी ख़त्म करेगा। तो इस तरीके से पूरे फेस पे लगा लेना है। लगाकर आपको पाँच से छः मिनट के लिए हल्के हाथ से मसाज कर लेना है, ठीक है। बहुत सारा त्योहार आ रहा है, ऐसे में हम अपने फेस को चमकाने के लिए पार्लर जाते हैं, लेकिन आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर पे अपने फेस को चमका सकते हैं होम रेमेडीज यूज करके। बहुत सारे लोग इस पे विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन मैं उनको बताना चाहती हूँ कि आप सिर्फ पाँच से छः बार यूज करके देखिए, जो आपको रिजल्ट मिलेगा फिर आप पार्लर दोबारा जाएंगे ही नहीं। इतना गजब का रिजल्ट मिलता है जो होम रेमेडीज होता है कि मतलब लंबे समय तक भी रहता है। ऐसा नहीं है कि दो तीन दिन के बाद आपका स्किन डल होना शुरू हो जाएगा। जी नहीं, लंबे समय तक आपका स्किन यंग और खूबसूरत दिखेगा। और इसकी चाहत हम सभी महिलाओं की होती है कि उनका फेस हमेशा यंग और खूबसूरत दिखे, चाहे हम पचास के भी हो जाएं। तो ऐसे में अगर आप यंग स्किन की चाहत रखते हैं तो घरेलू नुस्खा आज से यूज करना शुरू करिए। अंदर से थोड़ा विश्वास करके आप कोई भी होम रेमेडीज यूज करेंगे तो हंड्रेड परसेंट काम करेगा। तो आप लोगों को मसाज करने का तरीका भी बता दे रही हूँ। जो तीन उंगली है सिर्फ उसके आगे वाला पोर्शन से ही आपको मसाज करना है, ठीक है। पूरा उंगली से आपको मसाज नहीं करना है। ये मेरा तरीका है और इस तरीके से मसाज करने से फेस पे Glow आता है। तो इस तरीके से सिर्फ आपको तीन उंगली ही यूज करना है मसाज करने के लिए। जो भी तरीका मैं बताती हूँ मेरा सीक्रेट होता है, उसे मैं खुद यूज करती हूँ। कोई भी रेमेडी आप लोग के साथ मैं शेयर करती हूँ तो उसे अपने फेस पे लगाकर भी दिखाती हूँ। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो कि अपने फेस पे नहीं लगाते हैं क्योंकि उनको डर होता है कि उनका स्किन खराब हो जाए। कि जो भी रेमेडी मैं शेयर करती हूँ हंड्रेड परसेंट वर्क करता है और बिल्कुल सेफ है, तो इसलिए मैं फेस पे भी लगाकर आप लोग को दिखाती हूँ। तो आप लोग मेरे होम रेमेडीज को यूज करना शुरू करिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो पाँच से छः मिनट मसाज करने के बाद थोड़ा सा पैक बचा था, इसे मैं अपने पूरे फेस पे लगा लूँगी। लगाकर सिर्फ दस से पंद्रह मिनट के लिए ही छोड़ना है, ठीक है। ज़्यादा टाइम के लिए आपको नहीं छोड़ना है। आलू का जो स्टार्च है स्किन को टाइट करेगा, तो इसलिए आपको पूरे फेस पे लगाकर इसे छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए। अगर आप लोग को video achcha लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पे वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके आप लोग जरूर बताइए। और आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ, मेरा कोई भी video achcha लगता है तो अपने फ्रेंड और फैमिली में आप लोग जरूर शेयर किया करें और मेरा होम रेमेडीज आप लोग यूज करेंगे तभी आप लोग को बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।